CUCET entrance exam 2021 को लेकर अगर लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन में बात कर ले तो कुछ चीज़ें हैं जो बहुत हद तक क्लियर हो चुका है। एक इंपॉर्टेंट बात ये मैं रिमाइंड कर दूं कि अभी तक जितने भी मोस्ट ऑफ the जो आर्टिकल आए हैं वो टाइम्स ऑफ इंडिया के बिहाफ में ही आया है, इसके बाद ही किसी और न्यूज़ आर्टिकल ने छापा है। तो इससे बहुत हद तक ऐसा साफ होता दिख रहा है कि CUCET जो इस बार है सेशन 21 में entrance exam मोस्ट प्रोबेबली होने का पूरी चांसेस है। पर इस वीडियो में मैं आपको ये आपके चार से पाँच ऐसे पॉइंट है जिनके बारे में आपका जानना ज़रूरी है। एक तो ये आर्टिकल में क्या क्या है उसके बारे में, लेकिन उससे पहले इस वीडियो में आपको ये बताते हैं क्या क्या बताया जाएगा। सबसे पहले तो application form कब आ सकते हैं और एग्ज़ाम का pattern किस टाइप का रहेगा, और अगेन जो होगा ये कि एग्ज़ाम किस कोर्सेज़ के लिए होगा, लाइक UG PG courses के लिए, और उसके बाद syllabus की बात कर ले एंड इसके बाद entrance exam किस डेट में हो सकता है, इन सब चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे। क्योंकि बहुत हद तक ये चीज़ जो है अब ये क्लियर हो चुका है कि आपका जो एंट्रेंस जो एग्ज़ाम है लाइक वो किसी भी सेंट्रल यूनिवर्सिटी के लिए प्रिपरेशन कर रहा हो, लेकिन मोस्ट प्रोबेबली यही है कि CUCET लेने वाला है। पर अभी तक कंप्लीट कंफर्म नहीं हुआ है क्योंकि अभी तक ना ही NTA की ओर से ऑफिशियल अपडेट है और ना ही कह सकते हैं मिनिस्ट्री की ओर से है। लेकिन फिर भी ये कि जो आर्टिकल आ रहा है उससे बहुत हद तक कुछ मतलब जो भी चीज़ें हैं ट्रांसपेरेंट वे में क्लियर होता जा रहा है। इंपॉर्टेंट बात यह है कि देखिए जो आपका जो एग्ज़ाम जो होगा वो उसमें 41 सेंट्रल यूनिवर्सिटी पार्टिसिपेट करेंगे। इसका मतलब ये है कि टोटल जो 50 सेंट्रल यूनिवर्सिटी है वो 54 है, पर इसमें जो 41 जो है वो पार्टिसिपेट करेंगे। इससे ये अभी क्लियर नहीं हो पाया है कि कौन सा सेंट्रल यूनिवर्सिटी पार्टिसिपेट करेंगे या कौन नहीं पार्टिसिपेट करेंगे। चलिए फिर दूसरा ये कहा जा रहा है कि ये भी सच है। देखिए इस entrance exam का फ़ायदा तो डेफिनेटली है। फ़ायदा ये है कि अब जैसे एक स्टूडेंट्स को 5 सेंट्रल यूनिवर्सिटी का फॉर्म फिल करना पड़ता था, उसे अब एक ही फॉर्म फिल करना पड़ेगा, तो पैसे से बच जाएंगे पहली बात। और entrance exam जहाँ एक बार ही देना पड़ेगा, ज़्यादा देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। चलिए खैर वो तो अलग ही सीन है। पर अगर इसमें हम बात कर ले तो जो करंट में जो सीन निकल कर आ रहा है वो the ministry of education is expected to announce the exam later this month. यानी कि जैसे अगर हम application form की बात कर लें तो इस मंथ के एंड तक या फिर मई के फर्स्ट वीक तक आपका जो है application form जो है वो आ जाएगा। application form आएगा, इसका मतलब ये कि वो कंप्लीट शेड्यूल स्ट्रक्चर कह सकते हैं, वो कंप्लीट तैयार होकर आएगा। इसका मतलब ये है कि आपके syllabus हो गए, एग्ज़ाम्स का pattern कह लीजिए, वो सारी चीज़ें, कितने कहाँ पे सीट्स हैं, किस कोर्स के लिए किस यूनिवर्सिटी में आपको अप्लाई करना है, ये सारी चीज़ें वहाँ पे आपको मिल जाएंगी। या तो इस वीक के इस मंथ के एंड में, मोस्ट प्रोबेबली इसी मंथ के एंड में ही का बताया जा रहा है।
तो ये इस तरीके से आप जब आएगा तो इस तरीके से आपको पता चलेगा। इसके अलावा दूसरी बात यह है इसमें कि आपका एग्ज़ाम्स का, सॉरी एग्ज़ाम में मतलब अंडर ग्रेजुएट को होगा या पोस्ट ग्रेजुएट को होगा। तो अभी के हिसाब से यानी कि सेशन अगर 21 के हिसाब से बात कर ले, क्योंकि ये खासकर जो एजुकेशन के ये हैं यानी कि चीफ है, उनका कहना था कि अभी जो है सिर्फ अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज़ के लिए हम फॉर्म फिल करवाएंगे, लेकिन अपकमिंग ईयर में जो है से इसको हम एलाबोरेट करके हम यूजी पीजी इवन कह सकते हैं पीएचडी के लिए भी जो स्टूडेंट्स entrance exam दें उन लोग के लिए भी सेम इसी तरीके से entrance exam देना होगा और उनको किसी भी सेंट्रल यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले सकते हैं, ऐसा होगा। पर अभी के हिसाब से वो है। देखिए इसमें क्या कहा जा रहा है वो देखिए, however Amit Khare secretary of higher education in the ministry told, March में इन्होंने बताया था इनको टाइम्स ऑफ इंडिया को कि common exam will only be the admission to under graduate course this year will be conducted. So मतलब बहुत हद तक की तो साफ क्लियर है कि टाइम्स ऑफ इंडिया को अमित खरे ने बताया भी था कि जो एग्ज़ाम जो है सिर्फ अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज के स्टूडेंट्स के लिए अभी फ़िलहाल है, पर अपकमिंग ईयर में ये एक्सपेंड हो जाएगा। एंड इसके अलावा जो दूसरी दो बात मैंने बता दिया। अब इसके बाद जो है ये क्योंकि जो हमारा जिस तरीके से एग्ज़ाम होता है यानी कि अभी होने वाला है जो एनटीए कंडक्ट कराएगी अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज के लिए और जितने भी सेंट्रल यूनिवर्सिटी में, same as it is pattern को यूएस फॉलो कर रहा है। मतलब यूएसए ऑलरेडी पहले से फॉलो कर रहा है, उसी चीज़ को इंडिया इंप्लीमेंट करना चाह रहा है, बस यही है कुल मिलाकर। पर इसके बाद अगर हम बात कर लें तो इसमें जो है मतलब कौन कौन सा सेंट्रल यूनिवर्सिटी पार्टिसिपेट करेगा। अभी जो इसमें जो मोस्टली जो मेंशन है वो ये, क्योंकि जेएनयू ने साफ कहा है कि देखिए हम अपनी entrance exam की प्रिपरेशन स्टार्ट कर दिए हैं, पर यह है कि अगर इनके CUCET लेता है या एनटीए कंडक्ट करवाती है तो हम उसमें पार्टिसिपेट करेंगे, ऐसा नहीं कि हम पीछे हट जाएंगे। तो इसमें 3 सेंट्रल यूनिवर्सिटी का नाम आ रहा है, पर इसमें एमयू जामिया का भी नाम नहीं आ रहा है। अब ये बड़ा बताना मुश्किल हो रहा है क्योंकि टोटल जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी पार्टिसिपेट करने वाला है 41 है, उसमें अभी किसी का नाम नहीं है कि कौन लेगा कौन नहीं लेगा। एग्जाम्स पैटर्न की बात कर लें तो देख लीजिए टू टाइप्स का रहेगा। एक तो सेक्शन 1 में 50 क्वेश्चन रहेगा और अगेन जो है सेक्शन बी में जो है वो उसमें भी 50 क्वेश्चन रहेगा इस बार के लिए। अगली बार क्या सीन होगा वो अगली बार का अलग पोर्टफोलियो रहेगा। पर इस बार में अगर हम बात कर लें 50 मार्क्स जो आपके पार्ट ए हैं उसमें आपका रीडिंग कंप्रिहेंशन से क्वेश्चन पूछा जाएगा, वर्बल एबिलिटी से पूछा जाएगा, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड रीजनिंग से और लॉजिकल एंड एनालिटिकल रीजनिंग से और जनरल अवेयरनेस एंड आईसीटी से पूछा जाएगा। इससे 50 मार्क्स का क्वेश्चन पूछा जाएगा। एक बात और रिमाइंड कर देखिए, मैं एट the end में ये भी आपको क्लियर करूंगा कि आपको इससे ज़रा सा भी घबराना नहीं है, ज़रा सा भी नहीं। क्यों? क्योंकि मैं आगे मैं एक सोल्यूशन दूंगा, बेस्ट सोल्यूशन। दूसरा सेक्शन बी का जो सीन है वो दिखा दे। सेक्शन बी में जैसे सब्जेक्ट स्पेसिफिक रहेगा, मतलब अगर कोई बंदा पॉलिटिकल के लिए देना चाहता है तो उसे पॉलिटिकल का पेपर 11-12, इसके हिसाब से तो 11-12 कहा जा रहा है कि 11-12 का जो पॉलिटिकल साइंस है उसको पढ़ कर देना होगा। या अगर कोई हिस्ट्री का देना चाहता है तो वो मतलब ये है कि ओवरऑल ये समझे कि अगर कोई हिस्ट्री का देना चाहता है तो 50 मार्क्स जो है वो अपने हिस्ट्री के लिए पढ़ ले, या पॉलिटिकल के लिए देना चाहते हैं तो वो पॉलिटिकल के लिए पढ़ ले। ये ओवरऑल इस तरीके से आपका खाका तैयार किया गया है। ये देखिए यहाँ पे कंप्लीट मेंशन है। देखिए एप्टीट्यूड टेस्ट और एप्टीट्यूड अगर हम पार्ट ए में बोलेंगे तो एप्टीट्यूड टेस्ट लिया जाएगा और पार्ट बी में जो होगा वो लैंग्वेज होगा। और इस तरीके से अगेन जो है देखिए हाँ, अब इसमें दो चीज़ें कुल मिलाकर दो चीज़ें क्लियर निकलता हुआ आ रहा है। एक तो हाँ entrance exam का, entrance exam की अगर बात कर ले तो जैसे इसमें बताया जा रहा है कि आपके जो है entrance exam जो है वह जून में होने के पूरी चांसेस है, जुलाई में एडमिशन का प्रोसीजर स्टार्ट हो जाएगा, मतलब एडमिशन का। पर एक बात और रिमाइंड कर दे इसमें, जैसे सपोज कर ले आपका, क्योंकि क्वेश्चन आपका बाइलिंगुअल रहेगा तो आप जब एग्जाम देंगे तो ऑब्वियसली आपका रिजल्ट आएगा, लेकिन जो रिजल्ट आएगा जिस तरीके से जेईई मेन का रिजल्ट आता है या फिर नीट का जो रिजल्ट आ रहा है आजकल आएगा, ये मान के चलिए परसेंटाइल में और परसेंटेज रैंक में आपका रिजल्ट आएगा। फिर उसके बाद फिर आपको काउंसलिंग करना होगा, क्योंकि इसके हिसाब से तो काउंसलिंग का ही सीन मुझे दिख रहा है। फिर उसके बाद आपको काउंसलिंग करना होगा, जिस भी यूनिवर्सिटी में आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो उसके लिए काउंसलिंग कर दीजिए। और वरना ऐसे भी जब फॉर्म फिल करेंगे तो उसमें भी आप अपना चॉइस डालेंगे ही डालेंगे कि हाँ भाई फर्स्ट चॉइस पे हम किसको रखना चाहते हैं। तो इस तरीके से आपका एडमिशन का प्रोसीजर पर उसमें वही देखा जाए कि हाँ भाई किसी एक यूनिवर्सिटी में मैक्सिमम रैंक वाले जो ज़्यादा बच्चे आए हैं उसको सबसे पहले कंसिडर किया जाएगा, इस तरीके से। उसके बाद अगर इंपॉर्टेंट बात यह है कि आपका जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो एटलीस्ट जो है 12th में आपका 50% मार्क्स होना चाहिए, यहाँ पे मेंशन है। दूसरा एक और इंपॉर्टेंट एट the end में मैं बता दूँ कि जैसे कि अब entrance exam तो होगा ही होगा, लेकिन अगर हम देखें ये जो एनटीए है या कह लीजिए मिनिस्ट्री ये कह रहा है इस बारे में कि ये उस यूनिवर्सिटी पे डिपेंड करता है कि वो या तो सिर्फ एंट्रेंस बेस पे स्टूडेंट्स को ले ले, या फिर ऐसा करे कि हाँ भाई एंट्रेंस जो एग्ज़ाम हो उसको हम 50% वेटेज मानते हैं और अगेन जो है जो 12th में जो रिजल्ट आया है उसको हम 50% मानते हैं। तो इस हिसाब से वो अपना एक लिस्ट निकालेगी और उसी के हिसाब से स्टूडेंट्स को लेगा। अब जैसे मान लीजिए कि किसी स्टूडेंट्स का हो सकता है 90% हो तो उसका पॉइंट अलग बनेगा, और किसी स्टूडेंट्स का मान लीजिए कि 60% हो तो उसका परसेंटेज अलग बनेगा। इस तरीके से जो मतलब ये यूनिवर्सिटी पे ही डिपेंड करेगा क्योंकि ये इसमें कहा गया है। एंड एट the end में अब ये रिमाइंड कर दे, देखिए अगर आपने अभी तक जो भी चीज़ें मैं बताया होगा, जो भी जैसे अगर सबसे पहले तो syllabus की बात कर ले, exam pattern की बात कर ले, तो देखिए syllabus जो है वो ओवरऑल जो जिस भी यूनिवर्सिटी की आप तैयारी कर रहे हो वो ओवरऑल उससे मिलता जुलता है, तो आप उसके लिए ज़रा सा भी ना घबराएं, जैसे ही जो भी आएगा बस फाइट कर लिया जाएगा। पर हाँ ये है कि सब्जेक्ट स्पेसिफिक को लेकर अगर देखें तो अगर अभी के हिसाब से हो सकता है आप हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी सब पढ़ रहे होंगे, पर अभी के हिसाब से हमारा जो सजेशन रहेगा, जो पार्ट ए वाला जो पार्ट था इंग्लिश कंप्रीहेंशन, इंग्लिश पे तो सबसे ज़्यादा फोकस करना है, क्योंकि इंग्लिश अगर देखा जाए तो इंग्लिश की वजह से बहुत सारे स्टूडेंट्स का सिलेक्शन नहीं होता है, तो इंग्लिश हो गया। और इसके अलावा अगर हम सब्जेक्ट स्पेसिफिक की बात कर ले तो आप ऐसा करें, हिस्ट्री कोई अगर कोई देना चाहता है तो हिस्ट्री पे अच्छा से पकड़ बनाए, एकदम बेस्ट वाला पकड़ बनाए, ताकि आपका एंट्रेंस आराम से क्लियर हो। सो I hope जो भी चीज़ें आपको बताया गया होगा, ये जो भी चीज़ें हम बताएं आपको क्लियर हो गया होगा कि किस तरीके से आपको तैयारी करना है, क्या करना है और क्या क्या syllabus है। और इसके अलावा देखिए, जब जैसे ही application form आएगा तो आपको सेपरेट टॉपिक के हिसाब से syllabus आएगा। जैसे अगर जेईई मेन का syllabus देखें तो टॉपिक वाइज syllabus मेंशन है, तो इसीलिए उसके लिए घबराए नहीं। Thank you for watching this video. Upcoming updates जो अगर आप अपडेटेड रहना चाहते हैं तो इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.